स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। साक्षात ज्ञान वर्धिनी Kalpana Kharade. सारी दुनिया मानती है कि भारत देश में अंधश्रद्धा बहुत ज्यादा स्तर पर प्रचलित है। ऐसे तो अंधश्रद्धा पूरे विश्व में अपना कायम स्वरूपी स्तर बनाई हुई है। कई सारे धर्म, पंथ या जातीयवादी गुट अंधश्रद्धा को निषिद्ध मानते हैं, फिर भी उन सब के अनुयायी भी अंधश्रद्धा में श्रद्धा रखते हैं। ज्यादातर लोग अंधत्व के बारे में भी अंधश्रद्धा को महत्व देकर अपने अनुकूल ही धारणाएं बनाते रहते हैं। दृष्टिबाधित व्यक्ति अपने जीवन में ऊंचा मकाम हासिल कर सकता है, ऐसा लोग मानते ही नहीं हैं। आज तकनीक और सूचना प्रौद्योगिकी का राज है। इस राज में दृष्टिबाधित व्यक्तित्व इस तरह से अपना जीवन निखारने लगे हैं और दृष्टिवान दुनिया को सिखाने तथा मार्गदर्शन करने के लिए अपना जीवन समर्पित कर रहे हैं। हाथ कंगन को आरसी क्यों? हम आज ऐसी ही दृष्टिबाधित महिला से परिचित होने वाले हैं जिन्हें बचपन से ही दृष्टिबाधिता का सामना करना पड़ा। वह करते करते उन्होंने जो ऊंचा मकाम हासिल किया है, उसके सामने हर कोई नतमस्तक होने के लिए प्रवृत्त हो जाएगा। उन्होंने शिक्षा क्षेत्र में नए संशोधनों को आत्मसात कर उस शिक्षा प्रणाली का दृष्टिवानों द्वारा अनुसरण कर शिक्षाविद होने की राह आसान कर दी है। उसी कार्य में वह अपना जीवन समर्पित कर रही है। इस महान व्यक्तित्व का नाम है Dr. Kalpana Kharade. सन उन्नीस सौ उनसठ में महाराष्ट्र, मुंबई के उपनगर में रंगनाथ खराडे के घर कल्पना का जन्म हुआ। इस सामान्य स्थिति के परिवार में कल्पना का लालन पालन होता रहा। स्कूल जाने की उम्र होने पर उसे अपने पास वाले स्कूल में दाखिल कर दिया। अपनी स्कूल ली पढ़ाई शालांत परीक्षा तक पूरी कर उन्होंने डी एड की पदविका सन 1977 में प्राप्त कर ली। इस पढ़ाई दौरान दृष्टिदोष होने की बात उनके माता-पिता के ध्यान में आते ही उन्होंने इस बारे में विशेषज्ञों की राय ली। उसके अनुसार कल्पना रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा नामक व्याधि से ग्रस्त है। जल्द ही उनको आंखों की बची कूची रोशनी भी चली जाएगी। यह व्याधि ला इलाज है। अपनी बेटी की भविष्य से चिंतित होकर वे माता-पिता अपनी शक्ति अनुसार जो हो सके वह इलाज करने की कोशिशों में लगे रहे। एक दिन उनकी मां ने एक समाचार पत्र में इस व्याधि पर संशोधन कर रशिया देश में मास्को शहर में डॉक्टर द्वारा इलाज करना संभव है, ऐसा विज्ञापन पढ़ा।
वह सुनकर उनके पिताजी ने ठान ही लिया कि मैं मेरी बेटी का इलाज जरूर करूंगा। हमारा परिवार तो आर्थिक दृष्टि से इतना सशक्त नहीं है कि यह महंगा इलाज कर सके, फिर भी मैं यथाशक्ति मेरा सब कुछ दांव पर लगाकर यह इलाज कर कर ही रहूंगा। तब तक कल्पना जी मुंबई विद्यापीठ द्वारा पदवीधर होकर एम डॉट की उपाधि भी प्राप्त कर चुकी थी। वे एक सामान्य हैसियत पर सरकारी नौकरी कर रहे थे। उन्होंने इस इलाज के बारे में अधिक से अधिक जानकारी इकट्ठा कर अपने पासपोर्ट बनाने की कोशिशें शुरू कर दी। रशियन दूतावास से संपर्क कर वीसा प्राप्त करने के बारे में भी जानकारी हासिल की और इस काम में लग गए। रशिया मॉस्को में भारत सरकार के दूतावास को संपर्क कर वहां से उन्हें दुभाषा की मदद प्राप्त होने की भी व्यवस्था कर ली तथा उनसे जो भी कोई सहायता प्राप्त हो सकती है इसके बारे में भी उन्हें यथाशक्ति मदद उपलब्ध करवाने का आह्वान किया। उनकी मदद मिलने का आश्वासन उन्हें मिल गया। रशिया जाने की योजना निश्चित होने पर उन्होंने उस कठिन यात्रा की तैयारियां करना शुरू किया। उन दिनों रशिया में बहुत ज्यादा ठंड होती थी। उस ठंड का सामना कर पाने योग्य कपड़े भी उनके पास नहीं थे, फिर भी अपने मित्र परिवार, शुभचिंतक तथा सहयोगियों से मदद प्राप्त कर उन्होंने जैसे तैसे यह व्यवस्था कर ली। इस यात्रा के लिए आवश्यक धन जुटाकर एक दिन वे मॉस्को शहर पहुंच गए। दुभाषा की मदद से उन्होंने डॉक्टर का पता ढूंढकर उन्होंने कल्पना के बारे में यथासंभव जानकारी ली। डॉक्टर ने कल्पना को जांच कर निष्कर्ष दिया कि इस इलाज द्वारा कल्पना की दृष्टि में तुरंत सुधार होना मुश्किल है, लेकिन अगर छह माह तक इलाज कर कुछ फायदा होना संभवनीय है। अब उनके के सामने छह माह तक वहां रहने की एक नई समस्या सामने आ पड़ी। इस आह्वान को स्वीकार कर उन्होंने उस वक्त भारत सरकार की दूतावास के प्रमुख श्री इंद्रकुमार गुजराल जी से संपर्क किया। उनकी मदद से कल्पना के पिता को वहां छह माह के लिए नौकरी और रहने की सुविधा प्राप्त हो गई। अपनी नौकरी करते हुए कल्पना का इलाज चलता रहा, लेकिन हाथ तो कुछ भी नहीं आया। अब तक कल्पना रशियन जीवन में घुल मिल चुकी थी। उनके पिताजी ने कल्पना के लिए शिष्यवृत्ति प्राप्त कर वही पढ़ाई जारी रखने का संकल्प कर लिया और वे अपने देश अकेले ही लौट आए। कल्पना ने रशिया की मॉस्को विद्यापीठ से मेड की उपाधि सन उन्नीस सौ सत्तासी में प्राप्त कर ली और अपना नाम पीएचडी डॉक्टरेट के लिए दर्ज करवा दिया और सन उन्नीस सौ इक्यानवे में उसे पूर्ण कर 12 वर्षों उपरांत अपने देश लौटी। शिक्षा क्षेत्र में अपना योगदान देने का कार्य तो कल्पना अपने देश में ही छोटे बच्चों को सिखाकर शुरू कर चुकी थी।
धीरे धीरे वह उच्च माध्यमिक तथा विद्यालयीन और महाविद्यालयीन विद्यार्थियों को भी देती थी। उसका ब्यौरा नीचे दिया हुआ है। एक, राजे शिवाजी एजुकेशन सोसाइटी, दादर 1977। प्राथमिक शिक्षिका। दो, मुलुंड विद्या मंदिर, बालवाड़ी शिक्षिका फ्रॉम 1977 टू उन्नीस सौ उनासी। तीन, मुंबई महानगरपालिका शाला, भटवाड़ी, घाटकोपर उन्नीस सौ उनासी, प्राथमिक शिक्षिका। अब उन्होंने रशिया से उच्च शिक्षित होकर लौटने के उपरांत अपना कैरियर बनाने हेतु शिक्षा क्षेत्र में स्थापित कर निम्नलिखित पदों पर सक्रिय भूमिका अदा की। एक, coordinator of the B dot Ed, M dot Ed and PGR programs of the YCMO from उन्नीस सौ चौरानवे टू दो हज़ार। दो, academic counsellor for B dot Ed, M dot Ed program of YCMO from उन्नीस सौ तिरानवे टू उन्नीस सौ अट्ठानवे। तीन, resource person at different levels viz. In service and preservice teacher training. चार, resource person for the faculty development programs organized by K J Somaiya College of Education for the sister institutions in the campus. पाँच, organizer of workshop on diagnostic microteaching for B dot Ed students in उन्नीस सौ अट्ठानवे। छः, organizer of English speaking program for the school in the vicinity of the institution. सात, course writer for the paper Philosophical Foundation of Education for the Ma in Education program organized by the Institute of Distance Education of Mumbai University in 2006. आठ, in charge of paper presentation sessions, cultural activities, action research projects, student council activities, practice teaching at B dot Ed level. Now, in charge Principal Somaiya College of Education in the absence of the principal for 8 times. 10. Committee member of Admission Committee, Internal Assessment Committee, the Internal Quality Assurance Cell, and Local Management Committee of the Somaiya College of Education. ग्यारह, Committee member of Academic Audit Committee for the Somaiya Campus. बारह, Paper setter for PGDME and MA in Education Programs of Mumbai University. तेरह, Member of B dot Ed Syllabus Revision Committee of Mumbai University in 2007 and 2012. चौदह, Committee member of Jeevan Vidya Course Design Committee of the Somaiya Campus in 2007।
पंद्रह Member of the Staff Selection Committee for the Schools at Sameerwadi in 2007, 2016 and Sakharwadi in 2006. 16. Member of the Staff Selection Committee at the K J Somaiya College of Education from 2001 till date. 17. Senior Lecturer for the B. Ed program in K J Somaiya College of Education since 1991 till 2007 and as a Vice Principal in the same. 13. Participated in Jeevan Vidya Shibir in December 2006 and April 2008. 14. Participated in the workshop on inclusive education in St. Xavier's College of Education in December 2007 and in January 2009. 15. Participated in the international conferences on empowerment of visually impaired women organized by A G B in New Delhi in 2004 and 2005. 16. Participated in the research methodology workshop organized by the Dept of Education of Mumbai University in June 2010. 17. Participated in the workshop on innovative methodology of teaching in December 2010. उन्होंने आज तक कई सम्मेलनों में सहभागी होकर उनमें अपने लिखे हुए ज्ञानवर्धक लेख लिखकर प्रस्तुत किए हुए हैं। उनकी जानकारी नीचे दी हुई है। एक Teacher Education Changing Perspectives in the Light of L P G by Doctor Kalpana Kharade and Sibyl Thomas presented in the 24 at Congress of M S C T at Nashik on 2 ND February 2004. This paper was selected as the best paper in the conference and a certificate was awarded for the same. Dot. Oral presentation published in Proceeding of the Congress as a full-length paper. Though Economic Independence of Visually Impaired Women Through Education, Training and Employment, paper presented by Dr. Kalpana Kharade in the International Conference on Development of Visually Impaired Women organized by A New Delhi on 28 September 2005. Published in the Proceeding of the Seminar as a full-length paper. 3. Value Education in the Globalizing World Dr. Kalpana Kharade presented a paper in the Senior Scholar Seminar Series, February 2006, Mumbai. Published the paper in the proceeding of the seminar.
चार Inclusive Teacher Education for Celebrating Diversity Dr. Kalpana Kharade and Sybil Thomas presented a joint paper at the regional seminar on teacher education conducted by Department of Education, Mumbai University in February 2006. Published the paper in the seminar proceeding. 5. Pre-service teachers' attitudes and beliefs about cooperative learning, influences on intentions for pedagogical integration in teacher education Dr. Kalpana Kharade and Dr. Sybil Thomas presented a joint research-based paper at the National Seminar on the theme Towards Excellence in Teacher Education conducted by Department of Education, University of Mumbai in January 2007 published as an abstract in the seminar proceeding. 6. Mahatma Gandhi's Challenge to British Education, An Alternative Model of Basic Education, Dr. Kalpana Kharade and Ms. Sunita Brito presented a joint paper at the National Conference on Gandhi Darshan at KJ Somaiya College of Arts and Commerce in February 2008. Published in the Proceeding as a full-length paper. 7. Facilitating Learning for Diverse World, a Constructivist Approach to Teacher Education. Dr. Kalpana Kharade presented a paper in Senior Scholar Seminar Series in February 2008. Published in the proceeding of the seminar as a full-length paper. 8. Preserve Special Educators' Attitude Toward ICT Integration in the Education of the Visually Impaired Students, a predictor of prospective teaching behaviors with educational technology. Dr. Kalpana Kharade and Ms. Raju Talreja presented a joint research-based paper in the International Conference on ICT by Mumbai University in 2009. Published as an abstract in the proceeding of the seminar. 9. Prospective teachers' pedagogical beliefs and their role expectations from school principals as a constructionist leader. Dr. Kalpana Kharade, Ms. Raju Talreja and Ms. Sunita Brito presented a joint research-based paper in the Senior Scholar Seminar Series March 2010, published as a full-length paper in the proceeding. Thus, promoting students' engagement in ICT-mediated language learning Dr. Kalpana Kharade and Ms. Rupal Thakkar presented a joint research-based paper in Senior Scholar Seminar Series in March 2011. Published the paper in the proceeding.
ग्यारह Doctor Kalpana Kharade and Ms Hema Peace made a lead presentation on facilitating engaged learning of the digital natives, a new way of partnering in national seminar organized by R. M. Poddar College in September 2012. Published as an abstract in the seminar proceeding. 12. Dr. Kalpana Kharade made a presentation on Toward Learner Autonomy in Teacher Education, a Passionate Path of Pedagogy in a national seminar on Curriculum for Excellence in Teacher Education organized by TISS in collaboration with Kapila Khandwala College of Education in March 2013. 13. An exploration of pre-service teachers' perceptions of technologically enriched history teaching Dr. Kalpana Kharade and Ms. Hema Peace presented a joint research-based paper in National Seminar on Systemic Integration of ICT in Education in the Global Context conducted by Pillai College of Education and Research in April 2013. Which is published in the PCRP Seminar Proceedings as a full-length paper. 14. Dr. Kalpana Kharade made a lead presentation on Life Tree for the teachers from Jawahar Vidyalaya, Mumbai on 5 8 September 2014. 15. Touching the Sky, an exploration of possibility of making astronomy accessible to the visually impaired learners. Dr. Kalpana Kharade and Ms. Hema Peace presented a joint research-based paper during the UGC-sponsored National Conference on Spectrum of Research Perspective organized by BTTC on 6 and 7 Sept 2013. Published the paper in the proceeding of the seminar. 16. Empowering the Visually Impaired Learners for Facing the Disasters, an Educational Intervention. Dr. Kalpana Kharade and Mr. Amol Ubale presented a joint research-based paper in the International Conference on Disability and Disaster Management organized by NAPSIPAG, a body of UNESCO and hosted by Jawaharlal Nehru University, New Delhi on 7-9 of December 2013 published as an extended abstract in the proceeding. 17. A Journey of Visually Impaired Learners Towards Planets A Welcoming Promise of Technology-Based Inquiry Learning Approach. Dr. Kalpana Kharade and Ms. Hema Peace presented a joint research-based paper in an international conference UNIDAT organized by the Department of Assistive Technology of ISIC New Delhi on 19 et 21 Cent December 2013.
Published the paper in the proceeding of the seminar. 18. Swami Vivekananda's contribution to education. Dr. Kalpana Kharade made a presentation in a national seminar organized by K.J. Somaiya College of Arts and Commerce on 11 of January 2014. Published as an abstract in the proceeding. 19. Disability and Life Skills. Dr. Kalpana Kharade made a presentation Kalpana in a national seminar on life skills organized by Tilak B. Ed. College Pune on 24 of January 2014. Published as an abstract in the proceeding. 20. Structuring astronomy activities for creating equitable learning environment for the vision impaired students. Dr. Kalpana Kharade and Ms. Hema Peace presented a joint research-based paper in Senior Scholar Seminar Series conducted by KJ Somaiya College of Education and Research on 4 and 5 of April 2014. Published the paper in the proceeding. 21. Coping with Disability, a Life Skill Approach. Dr. Kalpana Kharade made a presentation in the national seminar organized by Pillai College on 18 of July 2014. Published as an abstract in the proceeding. 22. Psychosocial Well-being of the Disabled People. Dr. Kalpana 32 presented a joint research-based paper We Want the Moon, an exploration of the possibility of making astronomy accessible for the visually impaired learners along with Dr. Hema Bhadwakar in an international conference Empower 2021 in October 2021. 33 presented a joint paper along with Dr. Andy Deshmukh on the theme ICT as a catalyst in the implementation of ITIP in a national seminar organized by Regional Institute of Education, Bhubaneswar in February 2022. 34 gave a presentation on the topic Social Inclusion of the Marginalized Learners organized by Lala Lajpat Rai College, Mumbai, on the Guru Purnima Day in 2021. 35 gave a motivational talk on the theme Positive Thinking for the Junior College students of SK Somaiya Junior College, Somaiya Vidyavihar. On 16 February 2022. 36 gave an awareness talk for the students from Tech Mahindra on the World Disability Day on 3 RD December 2021. डॉ कल्पना जी द्वारा जो संशोधन कार्य हाथ में लेकर सराहनीय सफलता प्राप्त की और ज्ञानवर्धिनी होने सौभाग्य प्राप्त किया वे हमें जरूर जानने चाहिए, जिसमें से प्रमुखता से Successfully completed ICSSR sponsored major research in 2014 project enhancing conceptual understanding about astronomical concepts among visually impaired students, a technology-based inquiry approach. उसके साथ साथ एक responding to student diversity and experiment with guided discovery activities as a means for inclusiveness in science teaching and learning successfully conducted. University Minor Research Grant Project along with Dr. Sybil Thomas in the year 2007. 2. Successfully completed a university minor research grant project along with Ms. Hema Peace on problem-based learning approach to the empowerment of the preservice teachers for ICT-mediated language instruction in 2012. उन्होंने आज तक कई किए हुए संशोधन कार्य पर आधारित ज्ञानवर्धक विस्तृत जानकारी देने वाली किताबें तथा पत्रिकाएं प्रस्तुत की है। वह नीचे दी हुई है। एक Knowledge Management and Teacher Education in and for the New Times by Doctor Kalpana Kharade and Sybil Thomas published in University News बयालीस, छब्बीस जून अट्ठाईस जुलाई शून्य चार, दो हजार चार। दो Pondering the Silent Voices of Preservice Warli Teachers in Culturally Responsive Early Childhood Education by Doctor Kalpana Kharade and M S Hema Peace, second author, Arhat Multidisciplinary International Education Research Journal, AMIERJ, Volume दो इशू पाँच, अक्टूबर से नवंबर 2013, इसन 2278 से 5655 PP 101 120। तीन Reaching the Digital Natives, a new way of partnering at digital interfaces published in an International Journal of Education Transacademia, Biannual Journal Vol शून्य एक दो नंबर एक जून दिसंबर दो शून्य एक तीन इसन दो तीन एक नौ तीन चार नौ दो पीपी डॉट एक नौ। चार Looking for an alternative strategy for teaching and testing, an experiment with concept mapping in an inclusive science classroom, completed research along with Dr. Sybil Thomas. This research was related to science teaching in an inclusive classroom for the students with different abilities. The paper based on this research was selected for Second International Conference on Concept Mapping at San Jose, September के 5 से 8, 2006 and was published in the conference proceeding. 5 Fostering Students' Engagement in Language Learning in ICT. Mediated Environment, a joint research-based paper written along with Ms. Rupal Thakkar, second author, was presented in London International Conference on Education. LICE दो शून्य एक एक on सात एथ ऑफ नवंबर दो हज़ार ग्यारह at London. छः research based paper written along with Ms Rupal Thakkar, second author, title Promoting ICT Enhanced Constructivist Teaching Practices Among Preservice Teachers, a case study has been published in an international journal, International Journal of Scientific Research and Publication IJSRP इसन 2250 से 3153 in the January 2012 edition. H T T P colon slash slash W W W dot I J S R P dot O R G slash R A S E R C H dash P A P R dash P U B L A S H E N G dash J N dash two zero one two dot H T M L. सात a research based paper exploring the pedagogical potential of I C T mediation for promoting students engagement, a social constructivist perspective written jointly with Ms. Rupal Thakkar, second author, has been published in International Journal for Digital Society. IJS, Volume 3, Issue 2, ISN दो शून्य चार शून्य दो पाँच सात शून्य, ऑनलाइन, पी छः सौ चौबीस, छः सौ इकतीस। आठ published a research-based paper along with Rupal Thakkar, Preservice Teachers' Perceptions about Using Experiential Learning for Teaching Environmental Education. How Close is the Partnership? In Global Online Electronic International Interdisciplinary Research Journal, GOERJ, Bimonthly, Volume 5, Issue 5, ISN दो हज़ार दो सौ अठहत्तर पाँच छः तीन नौ दो शून्य एक सात। Now published a research-based paper along with Rupal Thakkar extending experiential learning approach for changing the perceptions of prospective teachers about environmental education. In Electronic International Interdisciplinary Research Journal, AIRS. ISN दो दो सात सात आठ सात दो एक UGC. Approved journal नौ अड़तालीस हजार आठ सौ तैंतीस, वॉल्यूम सात, इशू दो, पीपी डॉट दो सौ छप्पन दो सौ छियासठ। दो हजार अठारह। दस research based paper title learning by e learning opportunities और again marginalisation. Paper published in e learning and digital media, volume नौ इशू चार, इसन दो हजार बयालीस से सात हजार पाँच सौ तीस।
ग्यारह Problem based learning, a promising pathway for empowering preservice teachers for ICT. Mediated Language Teaching published a research-based paper along with Ms. Hema Peace. Second author, in Policy Futures in Education Volume 12 Number 2 2014 इसन एक हजार चार सौ अठहत्तर से दो हजार एक सौ तीन। www.wwwords.co.uk slash pfe slash content slash pdfs slash one two slash issue one two underscore two dot asp. बारह published a joint research-based paper Crossing the Border of Conventional Learning, Essentials of Attitudinal Building of Preservice Teachers about Cooperative Learning along with Dr. Sibyl Thomas in the journal Circademic Journal Vol शून्य एक नौ शून्य एक PG dot बहत्तर नब्बे। बारह published a research-based paper along with Beena Suresh a study of emerging learning environment in an activity-driven chemistry flipped classroom. In Electronic Interdisciplinary International Research Journal, AIRS, अड़तालीस हजार आठ सौ तैंतीस, चार सौ चौंतीस से चार सौ छियालीस इन दो हजार अठारह। तेरह published a research-based paper along with Beena Suresh exploring learning efficacy of a technology-infused chemistry class, an experiment with flipped classroom model. In the Proceedings of the Rizvi College of Education 2018 Conference, pp. एक से बारह, Mumbai, Arhat Multidisciplinary International Education Research Journal. In April 2018. चौदह published a joint research-based paper with Huong Ha School of Business Singapore University of Social Sciences, SUS, and Amol Ubale SNDT College of Education Mumbai. आज तक Dr. कल्पना जी ने दुनिया भर शिक्षा क्षेत्र में विद्यार्थियों को अधिक ज्ञानशाली बनाने के लिए जो सफल संशोधनों के उपरांत विकसित नई नई पद्धतियां खोज निकाली गई उनका पूर्णता से अध्ययन कर प्रत्यक्ष रूप से उनका प्रयोग अपने विद्यार्थियों को सिखाने के लिए करती आई है। वे हमें जरूर उत्कंठा से भारित कर देंगे। एक फ्लिप्ड लर्निंग पद्धति हार्वर्ड यूनिवर्सिटी यूएसए प्राध्यापक एरिक माझूर द्वारा विकसित अभिनव शिक्षण पद्धति एक है। इस पद्धति में हर विद्यार्थी के साथ अपने संबंध प्रस्थापित कर संवाद करना जरूरी होता है।
इस संवाद द्वारा उसके अंदर की निर्मिति क्षमता को पूर्णतः जागृत कर उसे प्रेरित किया जाता है। यह आजकल संगणक विज्ञान की महत्वपूर्ण कुंजी है। इस प्रक्रिया को हमें अगर आसान ढंग से जानना है तो ऐसे समझा जा सकता है कि हम पहले स्कूल में सीखते हैं, फिर वहाँ से दिया हुआ गृहपाठ घर में सामान्यतः पूरा करते हैं। इस प्रक्रिया के ठीक उलट दिशा में फ्लिप्ड एजुकेशन पद्धति होती है। इसके अनुसार बच्चे को गृहपाठ वाली सामग्री पहले ही विद्यार्थियों को देने के पश्चात उस विद्यार्थी और मार्गदर्शक के बीच जरूरी संवाद साधा जाता है। इसी संवाद दौरान उसके अंदर की निर्मिति क्षमता को जागृत कर उसे विकसित करने के लिए प्रेरित किया जाता है, ताकि वे आगे चलकर नव नवीन कार्यों का निर्माता बनकर समाज के सामने अपने आप को पेश करने के लिए बेझिझक प्रस्तुत हो सके। इस प्रक्रिया के दौरान विद्यार्थी तथा मार्गदर्शक दोनों के बीच सुदृढ़, सुमधुर और कायम स्वरूपी रिश्ता बन जाता है। पारंपरिक क्लासरूम और फ्लिप्ड क्लासरूम में अंतर। पारंपरिक क्लासरूम। एक, टीचर नोट्स के जरिए क्लास में पढ़ाते हैं। दो, स्टूडेंट्स क्लासरूम में आने से पहले तैयारी नहीं करते। तीन, स्टूडेंट्स के पास कोई सूचना नहीं होती कि क्या पढ़ाया जाएगा। चार, टीचर खुद के तैयार टॉपिक पर लेक्चर देते हैं। पाँच, छात्रों के पास सवाल पूछने का समय नहीं होता। छह, स्टूडेंट्स लेक्चर्स को समझने की कोशिश करते हैं। सात, टीचर स्टूडेंट्स को ग्रेड्स देते हैं। Flipped classroom. एक, टीचर अपने लेक्चर रिकॉर्ड करके ऑनलाइन पोस्ट करते हैं। दो, छात्र टॉपिक के अपलोडेड वीडियो देखकर आते हैं। तीन, छात्र लेक्चर के बारे में पूरी तरह तैयार होते हैं। चार, स्टूडेंट्स द्वारा तैयार टॉपिक पर एक्टिविटीज करवाई जाती है। पाँच, सवालों के स्पष्टीकरण के लिए काफी समय होता है। छह, जो कुछ पढ़ा है उसे आजमाना सिखाया जाता है। सात, टीचर संबंधित टॉपिक से जुड़ी अतिरिक्त जानकारी पोस्ट करते हैं। दो, गाइडेड डिस्कवरी लर्निंग, यह 21वें शताब्दी की बहुमूल्य शिक्षा पद्धति मानी जाती है। गाइडेड डिस्कवरी जांच आधारित सीखने के लिए एक दृष्टिकोण है जो छात्र अन्वेषण और प्रत्यक्ष शिक्षण दोनों को महत्व देता है। इस दृष्टिकोण का व्यापक लक्ष्य गणितीय अवधारणाओं के साथ सहयोग, कोलैबोरेशन और विचारशील बातचीत, थॉटफुल इंटरैक्शंस को बढ़ावा देना है। इस पद्धति के अंतर्गत विद्यार्थियों की जिज्ञासा वृत्ति जागरूक कर उसे नए नए सिद्धांत पेश करने के लिए प्रेरित किया जाता है।
उनकी स्मरण शक्ति को चालना प्रदान कर नए नए संशोधन कार्य में हिस्सा लेने के लिए प्रेरित कर उसके लिए उपलब्ध जानकारी तथा सेवाएं और सहूलियत के बारे में विस्तृत जानकारी से परिचित किया जाता है। यह पद्धति आम लोगों के लिए तो कारगर है ही, बल्कि दृष्टिबाधितों के लिए विशेष भूमिका अदा करती है। तीन कॉन्सेप्ट शिक्षा पद्धति, इसे अवधारणा मानचित्रण शिक्षा पद्धति के नाम से भी जाना जाकर इसका सीखने और शिक्षण तकनीक के रूप में प्रयोग किया जाता है। यह अवधारणाओं और विचारों के बीच संबंधों को स्पष्ट रूप से दर्शाता है। प्रायः वृत्तों या बक्से में प्रतिनिधित्व किया जाता है। विचारों और वाक्यांशों से जुड़े हैं जो विचारों के बीच संबंध की व्याख्या करते हैं। छात्रों को जानकारी देने और नए संबंधों को खोजने के लिए उनके विचारों को व्यवस्थित करने और उनके ढांचे में सहायता करते हैं। सबसे महत्वपूर्ण अवधारणा है कि मानचित्र एक संस्तरणात्मक संपूर्ण संरचना प्रस्तुत करता है। सबसे पहले तो एक विस्तृत अवधारणा उसके उप प्रकरण से जुड़ी रहती है, उसके बाद विशिष्ट अवधारणाएं होती हैं। मानचित्र की अवधारणा ग्राफिक संगठन का एक प्रकार है जो विद्यार्थियों को संगठित कर विषय के ज्ञान को प्रस्तुत करने में सहायता प्रदान करता है। अवधारणा मानचित्र एक मुख्य विचार से या अवधारणा से प्रारंभ होता है और तब बाद में इसके विशिष्ट प्रकरण शाखाओं में विश्लेषित करता है किस प्रकार मुख्य विचारधारा को विशिष्ट प्रकरण में विभाजित या विश्लेषित किया जा सकता है, इस पर बल प्रदान किया जाता है। अवधारणा मानचित्रण अधिगमकर्ता के लिए निम्न प्रमुख उद्देश्यों की पूर्ति हेतु सहायता करता है। एक, विद्यार्थियों को नए विचारों के लिए मानसिक उद्वेलन में सहायता करता है। दो, विद्यार्थियों को नई अवधारणाओं और उनकी अवस्थाओं को जो उनसे जुड़ी है, इनकी खोज करने में सहायता प्रदान करता है। तीन, विद्यार्थियों को अधिक स्पष्ट रूप से विचारों, भावनाओं एवं सूचनाओं के संचार की व्यवस्था में योगदान देता है। चार, पुराने अवधारणाओं के साथ नए अवधारणाओं को एकीकृत करने में विद्यार्थियों को सहयोग प्रदान करता है। पाँच, किसी भी प्रकरण पर विद्यार्थियों को त्वरित ज्ञान प्रदान कर सूचनाओं का मूल्यांकन करके विद्यार्थियों को सहयोग प्रदान करता है। अपनी दृष्टिबाधिता को ज्ञानार्जन की राह में रोड़ा न उत्पन्न हो, इसलिए डॉ कल्पना जी ने अधिक से अधिक अध्ययन कर अविरत परिश्रम कर और विकसित तंत्रज्ञान का सहारा लेकर जी जान से ध्येय पूर्ति हासिल करने के लिए अपना जीवन समर्पित किया है, जिसके द्वारा आने वाले भविष्यकाल में विश्व विकास के लिए योग्य संशोधक विपुल संख्या में उपलब्ध जरूर होंगे, ऐसा ही प्रमाणित हो सकता है। सरस्वती देवी की कृपा से ज्ञानासंपन्न हुई डॉ कल्पना ने इस क्षेत्र में अपना कायम स्वरूपी उच्च स्थान प्राप्त किया हुआ है।
इन सफलताओं के लिए उन्हें जितने भी बड़े से बड़े सम्मान प्राप्त होकर पारितोषिकों से गौरवान्वित किया जाए वह कम ही लगेंगे। उन्हें आज तक निम्नलिखित पुरस्कारों से सम्मानित किया हुआ है। एक Neelam Kanga award by the National Association for the Blinds for Academic Excellence in 2002। दो Vocational Award by the Rotary International in 2002 for Academic Excellence and Achievements. तीन Award for Physically Challenged Teacher by the Lions Club International in 2002। चार Award by the Blind Men's Association for Academic Excellence at the पाँच eighth All India Conference for the Blind Women at Amravati in September 2004। पाँच Award for the Academic Achievements by the Giant Group in March 2007। छः Ayasha International for the Academic Achievements in March 2007। सात Maharashtra Navnirman Sena in October दो शून्य एक शून्य dot for life time achievements. आठ State Level Award for Best Employee by the Ministry of Social Justice and Empowerment for the year 2012। नौ Somaiya Vidyavihar Award for Best Research Publication on नौ एच सितंबर 2014। दस Vocational Award for Phenomenal Contribution by Rotary International on दस एच अक्टूबर 2014। ग्यारह National Role Model Award by the Union Ministry of Social Justice and Empowerment on तीन आर डी दिसंबर 2014। बारह Hirkani award on छब्बीस एथ ऑफ फरवरी 2015 बाय मुंबई दूरदर्शन। तेरह Best Professor Award by NAB Maharashtra in 2016। चौदह मराठी गौरव पुरस्कार बाय विचारे फाउंडेशन इन 2016। पंद्रह Distinguished Educationist Award by HSNC University on पाँच एच सितंबर 2020। सोलह Woman Champion for Change Award by Crimson Education Global on आठ एच मार्च 2021। सत्रह राष्ट्रीय मानवता सेवक अवार्ड ऑन चौदह एच अक्टूबर 2021। अठारह Life Time Achievement Award on पंद्रह एच अक्टूबर 2021। किसी एक व्यक्ति को शिक्षा क्षेत्र के बारे में इतनी गहराई तक का ज्ञान हो कि जिसकी तुलना एक महासागर से की जा सकती है, जिसकी अथाहता आज तक कोई भी जान ही ना सके और अंध कल्याण के क्षेत्र में भी उनका दृष्टिबाधितों को शिक्षित बना शिक्षित बनाकर उनका सशक्तिकरण कर उन्हें उचित शिक्षा पद्धति द्वारा संशोधक जैसे उच्चतम स्तर तक ले जाने तक का योगदान देने वाली डॉ कल्पना का कार्य हमें अचंभित करने वाला ही है।
यह भी जब डॉ कल्पना स्वयं दृष्टिबाधित है, इसके ऊपर भी कोई विश्वास न कर सकेगा। इस असामान्य क्षमता तथा बुद्धिमत्ता की धनी, अविरत संघर्ष की मूरत, अथक परिश्रम की साकार प्रतिमा, ऊर्जा से ओतप्रोत भरी हुई ऊर्जामयी, अमिट प्रेरणा की धनी जो कल भी ज्ञानोपासक थी और आज भी ज्ञानोपासना में लिप्त होकर दुनिया को ज्ञान दिलाने में सफलता की ऊंची प्रादान पर आसीन छवि के रूप में उभर आई है। वह साक्षात ज्ञानवर्धिनी कर ही संबोधित की जा सकती है। यह सब जानकर ऐसा लगता है कि हम सब उन्हें भविष्य काल के लिए शुभाशीर्वाद देकर कहें, जयोस्तुते श्रीमहन मंगले शिवास्पदे शुभदे। ज्ञानवर्धिनी सरस्वती कृपा हस्तधारिणी त्वामह यशोयुता वंदे। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.